Hello friends, welcome to my channel Apnirasoi.
आज मैं लेके आई हूँ गर्मी के लिए बहुत ही ख़ास रेसिपी, जिसे बनाने में बस दो से तीन मिनट लगेगी और इतनी टेस्टी और इतना ज़्यादा ताजगी देने वाली, ठंडक पहुँचाने वाली रेसिपी कि एक कटोरी खा ले तो आपको बहुत ही तुरंत से बहुत ही ज़्यादा ताजगी फील होगी। और एक दिन बना के खा लिए तो पूरे गर्मी भर आप इसे कटोरी भर भर के खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सिंपल सी रेसिपी, और गर्मी में तो सभी यही चाहते हैं कि बनाने में बहुत ही कम टाइम लगे और कुछ अच्छा सा बन जाए, हेल्दी सा बन जाए। तो बस वही रेसिपी है। तो यहाँ पे हमने कुछ फ्रूट्स कट करके लिए हैं। हमने लिया है एक बनाना जिसे इस तरीके से कट किया है, आधा एप्पल को हमने छोटे छोटे पीसेस में कट किया और थोड़े से अनार के दाने लिए हैं। आधी कटोरी हमने एकदम फ्रेश दही लिया है, खट्टी दही हमें नहीं लेनी है, एकदम ताज़ी वाली दही लेनी है। तो दही को हमें अच्छे से फेंट लेना है। तो आप चाहें तो चम्मच से फेंट लें या फिर मिक्सी में व्हिप कर सकते हैं, पर इसे अच्छे से हमें फेंट लेना है। और साथ ही हमने लिया है शुगर पाउडर। तो चलिए सबसे पहले हम दही को फेंट लेते हैं। तो इसे हम मिक्सी जार में डाल के व्हिप कर लेंगे ताकि ये जल्दी से अच्छे से फेंट जाएगी। और इसी में हम शुगर पाउडर भी डाल देंगे। तो तीन चम्मच हम इसमें शुगर पाउडर डाल रहे हैं। शुगर पाउडर डालने से ये कि जल्दी से घुल मिल जाती है। आप चीनी भी डाल सकते हैं, पर मैं थोड़ा शुगर पाउडर भी बना के रखती हूँ गर्मी के दिनों के लिए खास करके। तो चलिए इसे व्हिप कर लेते हैं। गर्मी में तुरंत से शरबत पीने का मन हो तो अगर आपके पास शुगर पाउडर हो तो झटपट से शरबत बन जाती है ना, इसलिए गर्मी में बना के रखती हूँ। तो ये देखिए दही जो है अच्छे से फेंट गई है। तो बस अब इन फलों को हम क्या करेंगे, कटोरी में या फिर कुछ गहरे वाले बर्तन में डाल देंगे। तो छोटी सी ट्रे में हमने इसे डाल दिया है। आप इसमें और भी फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे कि ऑरेंज डाल दे, ग्रेप्स डाल दे, मैंगो डाल दे, सभी को छोटे छोटे पीसेस में काट के आप डाल सकते हैं। तो आपके घर में जो भी फ्रूट्स हो सभी डाल दें। फ्रूट्स खाना तो ऐसे भी बहुत ही हेल्दी होता है और ख़ास करके गर्मी के दिनों में तो फ्रूट्स खाना ही चाहिए। तो इसे डालने के बाद अब हम इसके ऊपर डालेंगे वो फेंटी हुई दही। दही जो है गर्मी के दिनों में ज़रूर खानी चाहिए, बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो किसी भी रूप में आप दही को खाइए, पर डेली एक कटोरी दही तो खानी ही चाहिए गर्मी के दिनों में। तो ये देखिए ऊपर से हम थोड़ा सा इसमें काजू और किशमिश भी डाल रहे हैं, ताकि जब इसे खाएंगे तो थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी मुंह में आएंगे तो बहुत ही अच्छे लगेंगे। और ऊपर से थोड़ा सा हम इसमें इलायची का पाउडर डाल रहे हैं, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। सिंपल सी रेसिपी है, लेकिन दही और ये फ्रूट्स खा के आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, बहुत ही ताजगी आएगी। और ये जो दही है वो पहले से फ्रिज में रखी हुई थी तो ठंडी ठंडी सी है, तो एकदम से तुरंत से ठंडक में मिलेगी, ताजगी आएगी और तुरंत से एनर्जी आएगी इतने सारे फ्रूट्स खा के। तो है ना एकदम हेल्दी सी रेसिपी। अगर आप इसे और ठंडा करके खाना चाहते हैं तो दो तीन मिनट के लिए फ्रिज में रख दें और ज़्यादा ठंडी हो जाएगी। तो बस जितना खाना हो उतना ही कट करके तुरंत से बना लें, या फिर ज़्यादा मात्रा में बना के फ्रिज में रख सकते हैं और दिन में दो तीन बार भी खा सकते हैं इसे।
तो एकदम सिंपल सी रेसिपी, बस तुरंत बनाइए तुरंत खाइए, एकदम से ताजगी और ठंडक देने वाली गर्मी के लिए खास रेसिपी। तो ज़रूर ट्राई करिए। मैं आपसे फिर मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में ऐसी इजी रेसिपी के साथ। Bye bye.